सिर्फ घूमने के लिए अपनी permanent government job को छोड़ने की क्या जरूरत थी और आजकल बेना job के मैं कैसे survive कर रहा हूँ और आमदनी जो हो भी रही है वो कितने होती है आप मेंसे इतने सारे लोगों ने मुझसे ये सवाल पूछे मुझे लगा क्यों ना इस topic पर एक वीडियो बनाया जाए और साथ ही आपको ये भी बताओं कि इतने सार तक job करते हुए मैं कैसे इतना जादा गूम पाता था कैसे मुझे घर से permissions मिल जाती थी कैसे office से permissions मिल जाती थी तो आज का ये वीडियो इसी topic पर जनाब सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि ये मेरे चानल पर पहला Q&A वीडियो है और इसके information मैंने दी थी अपने Instagram पर कुछ दिन पहले मैंने आपसे एक वीडियो डालके पूछा था कि अगर आपके कुछ सवाल हो मुझे लेकर तो आप पूछ सकते हैं बहुत सारे लोगों ने सवाल किये तो सबसे पहले बता दूँ कि अगर Instagram पर आप टुड़े हुए हैं मेरे साथ तो ये information आपको दूती रहेगी बहुत सारे सवाल मुझे मिले बहुत सारे लोगों ने सवाल किये और सबसे ज़्यादा सवाल मैं जैसे आपको पहले बताया था मेरे जॉब स्टेटर्स को लेकर पूछे गए थे वैसे तो मेरी जो इस वक किर्गिस्तान की सीरीज चल रही है उसके पहले वीडियो में जिसमें मैं दिल्ली से किर्गिस्तान जाते हुए उस बेकिस्तान पहुँचा था फ्लाइट से मैंने बता दिया था कि अब मैं अपनी सारी जिम्मेदारियों से बुख्त हो चुका हूँ तो उसका मतलब यही था कि मैं अपनी जो 9 to 5 जो इरेगिलर जॉब होती थी मेरी इसको मैं छोड़ चुका हूँ अब उस बात को काफी महीने बीच चुके हैं अब मैं फुल टाइम यही करता हूँ ट्रावलिंग हालांकि फिल्हाल तो हम सभी अपने घर के अंदर बैठे हुए हैं अपने अपने कैद हैं और बस मतलब क्या बताऊं कई बार तो मन की हालत बड़ी अजीब सी होने लगती है कब यह हालात खत्म हों गया कब हम इन से बाहर निकलेंगे जो भी है एक regular income होती थी जब मैं जॉब में था वो अब बंद हो चुकी है क्योंकि रिजाइन कर दिया है तो अब क्योंकि वो आंदेनी नहीं है मैं इसके लिए एक full-fledgedly एक और वीडियो बनाऊंगा बहुत ही अच्छे तरीके से साफ तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन-कौन से avenues हैं जहां से मैं कमाई करता हूँ और अगर आप भी full-time traveler या full-time YouTuber या कुछ और इस तरह का full-time करना चाहें, freelancer बनना चाहें तो ऐसे कौन-कौन से जरिये हैं जहां से आप थोड़ी-थोड़ी करके कमाई कर सकते हैं ये मैं आपके साथ एक अगले वीडियो को और चानल पर पहली बार आए हैं तो उस वीडियो की जानकारी के लिए बहतर है सब्स्राइब करने अब मैं आपको बता दूँ honestly कि इस वक्स status क्या है मेरी आमधनी का देखिए जनाब अच्छी-खासी salary थी उन दिनों जब मैं नौक दी करता था और अब हालात ये हैं कि स आप लोग शायद मैं जॉब करते हुए अपनी पूरे जिंदगी में ये कमाई कभी हासल नहीं कर पाता इतना सपोर्ट इतना मोटिवेशन और जिस मुकाम पर आप लोगों ने मुझे आज जहां पहुचा दिया है शायद मैं अगर वही कर रहा होता मैं नहीं पहुच पात हालात कुछ ऐसे होंगे बहुत सपोर्टिव तो बहुत अच्छी इंकम हो सकती है जितना एक साल में कमाते हैं वो शायद एक महीने में हो जाए बड़े-बड़े यूटीबर जासे कमाते हैं ऐसा सुनने में आया है लेकिन हालात इस वक बहुत जादा खराम है मेरे लेकिन एक फेज है मैं इसके लिए तैयार था और जब भी लगेगा कि बताल रोटी के भी पैसे खतम हो गए है मैं आप लोग में से पहे चेक मांग लूगा अब मैं आपको मताता हूं कुछ और भी ऐसे इस जोब को छोड़ने का फैस्वा लिया था सबसे बड़ी बात तो वही ज चुट्टी लेना बहुत-बहुत मुश्किल काम है और इसके पीछे मुझे लगता है बहुत-बड़ा कारण यह है हमारी इंडियन सोसाइटी में घूमना अभी एक लेजर के अक्टिविटी समझी जाती है ऐसा लगता है कि जैसे यह शौक है शौकिया चीज है और अगर न इस चीज को अगर रियलाइज हमारी सोसाइटी करें और ऐसा नहीं है कि हमारे सोसाइटी हमारे प्राजीन सिस्ट्रम में जो इंडियन सिस्ट्रम था उसमें घूमने का जो इंपॉर्टन्स थी वह बहुत जादा थी लोग समझते थे अब पता नहीं क्यों कहां खराब हो ग बच्चे बाहर निकल जाते हैं पैरेंट समझते हैं इस बात को वह सारी की सारी चीज़े हमारे यहां पर नहीं होने की वज़े से लगता है कि घूमने के लिए चुटी देना और अभी तो गया ही था दो महीने पहले फिर से घूमने के लिए चुटी मांग रहा है बस इस व चुटी ली या बीच में ऐसी चुटी जॉइन करी मैं आपको तरीका बताऊंगा कि कम से कम चुटियों में जादा से जादा ट्रावल किया इस वीडियो के आगे वाले हिससे में आपके साथ शेयर करूंगा तो उस वक्तों मैं यही करता रहा है धीरे धीरे लगा कि यह ट् फिर से वही सारे सिलसिले शुरू हो गए चुटी लीना बहुत मुश्किल होता था सोचा कि चलो अब छोड़ी देते हैं और अब तक क्या था कि दुनिया में घूंते हुए कई ऐसे लोगों के साथ ने बादशीत हो चुपी थी ऐसे लोगों से मुलाधात हो चुपी थी ज मुझे लगा कि मुझे भी कुछ ऐसा ही करना चाहिए और मैंने किया फाइंदिली जॉप कुट कर देगी एक सबसे बड़ी चीज थी मुझे एक जिम्मेदारी का एहसास हुआ इन तीन सालों में जब मैंने देखा कि लाखों लोग मुझे देखते हैं और आप में से बहुत सारे लोग जब मुझे कमेंट्स में ये कहते हैं कि आप मुझे फॉलो करते हैं तो मुझे लगता है कि ए लेखता था अपने country में travel करते हुए, 2016-17 तक तो मैंने country में खूब travel के, यानी 16-17 सा, 2000 से मैं traveling कर रहा हूँ, extensive traveling इंडिया में, तो इन 16-17 सालों में घूमते हुए, मैं ऐसे ऐसे foreigner से मिला, जो सरफ एक bag लटका के, पूरा का पूरा देश explore करने, पूरी दुनिया explore कर रहे हैं, उन लोगों ने सिखाया कि, घूमने का एक यह भी तरीका है, लगा कि, कम budget की traveling भी possible है, इसको बताया जाए, योगि मेरे आसपास कुछ ऐसे friends थे, जो मेरी बात सुनने के बाद में सोच थे थे, इतने कम budget में traveling कैसे हो सकती है, और इतने सारे trips करना कैसे possible हो सकता है, जब उनको यह समझ में आने लगा, तो मुझे लगा कि, जरूरत है इसको एक बड़े लेवल के बताया जाने की, तो YouTube चानल इस तरीके से शुरू हुआ था, और आप क्योंकि यह दीरे-दीरे grow हो रहा है, इजमेदारी और बड़ी हो जाती है, मैं चाहता हूँ कि यह और भी जादा लोगों तक थेले, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हमारी country, सिर्फ हमारी country नहीं हमारी country के आस-पास रहने वाले, बहुत सारे लोग हैं जो हमारे जैसे हैं, तो वो भी लोग भूमें, अब भूमना क्यों जरूरी है, यह मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, काश इस दुनिया में हम सब के सब भूम रहे होते, तो आपस यह ज़िफरेंसे हैं ना, हमारे आपस के बीच में जैसे हैं यह कम हो जाती हैं, आज दुनिया वैसी नहीं होती, जैसे हैं आज हो चुकी है, खेर अभी भी हम ज़्यादा से ज़्यादा गूमना शुरू कर दें, तो दुनिया अच्छी हो सकती हैं और इसके लिए ही, गूमना पॉसिबल है, मैंने कई सालों तक इसी तरीके से गूमकडी की, जॉब में रहते हुए, कैसे की, ये मैं आपको आप बताता हूँ, वीडियो का ये पार्ट उन लोगन के लिए बड़े काम का हो सकता है, जो जॉब या अपने पढ़ाई की वज़े से, ये मौकों का इंतजार करता था, फर एक्जांपल, मैं जब आसन सोल में था, तो बंगाल में सबसे बड़ा जोत्य हार आता था, जहां पर तीन-चार छुट्टी एक साथ आती थी, वो था दुर्गापूजा, ऑक्टूबर के दिनों का इंतजार मुझे सबसे ज़ादा रहता था, और यही रीजन है, कि इतने साल वहां रहते हुए, मैं दुर्गापूजा कभी बंगाल में अटेंड नहीं कर पाया, जब दुर्गापूजा आती थी, मैं कहीं नहीं निकल जाता था, तो यह चारपाँ चुट्टी होती थी दुर्गापूजा की, और दो-तीन चुट्टी और मिलाईं उसके साथ में, क्याजूल लीट सोर जोड़के, तो करीब साथ आठ दिन, आठ दस दिन की चुट्टी लेके, बहुत सारे ट्रिप्स मैंने इसी तरीके से किये थे, दुर्गापूजा की अबग, तो इस तरीके से चुट्टी के कैलेंडर को देखते हुए, आप अगर उसको स्टडी करेंगे, तो आप अपने घूमने का शेडूल बना सकते हैं, मैं आपको एक एक अग्जामपल देता हूँ, हमारे पूरे साल में, इंडिया की अगर बात करें, कुछ खास महीने हैं जब चुट्टियां बहुत जादा मिल जाती हैं, शुरुआत करते हैं जन्वरी से, फिर उसके बाद एप्रिल में चुट्टी आती, फिर ऑउगस्ट में आते हैं और फिर ऑक्टोबर नवंबर के आसपास दिवाली दशेरा वाला टाइम, तो ये तीन-चार महीने ऐसे हैं जहां पर आप अपने घुमने की प्लानिंग्स कर सकते हैं, इन चुट्टियों के बाद मैं जो दूसरी तरह की जो स्ट्राटेजी अपनाता था वो होती थी, किसी चुट्टी के दिन काम कर दिया ओफिस में जाके और उसके बजाए मैंने लिया कंपेंसेट्री ओफ, अब उसको मैंने जोड़ दिया वीकेंड्स में जाके, इस तरीके से मैंने बहुत सारे ट्रिप्स किये, आप भी ऐसा कर सकते हैं, एक चीज़ का और वाइदा उठाया मैंने अपने जॉब में रहते हुए, कई बार मुझे खुद ट्रावलिंग करने का मौका मिलता था, अफिशियल असाइंमेंट्स कर, अफिशियल असाइंमेंट्स पर रहते हुए अपना काम किया, एक दिन की छुट्टी और लेली और आसपास घूम आया, तो यह भी आप कर सकते हैं, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, खास और पजा विदेश जाते हैं तो, एक और आसपेक्ट है जो जॉब्स के द्वरान आप कर सकते हैं, ऐसा मैंने किया था, दिल्ली में मैं अच्छी खासी जॉब कर रहा था, अचानक इस बीच मैंने एक इंट्रव्यू दिया था, एक और दूसरी गवर्मेंट जॉब का, और वहां से मुझे सिलेक्शन लेटर आया, आफ़र लेटर आया, जो पोस्टिंग मुझे मुझे मिली वेस्ट बेंगॉल में, आसन सोल में, अभी तक क्या था इतने सार दिल्ली में रहते हुए, जब भी मुझे मुझे मौका मिलता था तो दिल्ली के आसपास जो भी सारी जगे थी, काफी extensively मैं घूमा, तो जब ये मौका मिला वेस्ट बेंगॉल जाने का, तो मैंने सोचा क्यों ना ऐसा करूं कि ये वाली नौकरी छोड़के दिल्ली वाली नौकरी छोड़के, वेस्ट बेंगॉल चला जाता हूं और उसको अपना इंग बेस बनाकर वहां के आसपास के जो इलाके होंगे, तो उनको मैं एक्स्पोर करूं और ऐसा ही किया, कैसार आसनसोड में रहा और वहां रहते हुए नेपाल दो तीन बार गया, घुटान गया था, बांगलादेश पर यह था उसके कुछ वीडियो आप देख सकते हैं, इस चैनल पर है, मैं आनमार का एक छोटा सा गाउं देखकर आया था, मनिपुर, मेजोरम, असम त्रिपु पर आसपास के लाके देखने, परसो आप हूँ, परसो नहीं, पर कभी आप गोहारती चले जाएं, गोहारती के आसपास के जो सारा नौर्थींस आप आप वहाँ पर एक्सप्च्पोर कर सकते हैं, तो इस तरीके से एक रेगयूलर जॉब करते हुए भी आप ट्रावलिंग को जारी रख सकते हैं अब मैं आपको एक बड़ी important travel tip देने के लिए जा रहा हूँ यह एक ऐसी चीज है जिसको अगर आप follow करेंगे तो और ज़्यादा घूम सकते हैं मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो अकसर घूम इसलिए नहीं पाते हैं अब यार किसी के साथ में जाना है अभी कोई मिल नहीं पा रहा है यह गुरूप नहीं बन पा रहा है मेरे वो दोस्ता उसने plan cancel कर दिया यह मैं भे cancel कर रहा हूँ मेरे बहुत साथा घूमने के पीछे बहुत बड़ा reason यह था कि मैंने बहुत सारे trips अकेले की तो solo traveling करते हुए यह जो आसादी होती है किसी से कुछ पूछने की जरूरत नहीं है जो मेरा मन करता है मैं करूंगा जब जाना है जहां जाना है शाम को चलना है ट्रेन से जाना है हिच हाइकिंग करनी है काउट सर्फिंग करनी है होस्टल में रहना है होटल में रहना है जो करना है मेरा मन जब करेगा मैं करता हूँ तो solo traveling यह कैसी चीज है जो आपको ज़ादा से ज़ादा घूमने के लिए फिल्क करती है चलिए छोटियां तो होगी manage कैसे planning करनी है कोमने की अब बारी आती है permissions कैसे मिलें खासार के parents से या अपनी family से ये वीडियो बनाने से पहले मैंने अपने parents से बात की उनसे मैंने पूछा कि वो क्या concerns थे आपके जब आप जिस वज़े से आप मुझको मेरे college time में जब मैंने पढ़ाई की थी जब मैं पढ़ाई कर रहा था आप मुझको बहुत जादा ना खुशी से मुझे नहीं भीजा करते थे आप अकसर यह क्या दिया करते थे कि तिरको हमारी सुननी तो है नहीं तो जाना तो पिर भी है तो जा फिर हमसे पूछ क्यों रहा है वो यह कहकर मुझे अकसर बड़े धर्म संकट में फसा दिया करते थे पर एक बात है मैं जाता जरूर था रुका कभी नहीं मैं तो खेर यह तो मेरी अपनी बात थी उन्होंने मुझे कुछ तरीके बताये जो आप अपने पैरेंट्स के साथ में शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी परेशानी को समझते हुए आप कुछ ऐसा सॉल्यूशन निकाल सकें कि आपका घूमना भी हो जाए और उनकी परेशानिया भी सबसे पहले उन्होंने यह बताया कि जब तु भूमने के लिए जाता था तो हम लोग देखते थे न्यूज में हम क्योंकि आखवारों में पढ़ रहे हैं टीवी में देखते हैं कि उधर यह हो रहा है ऐसा हो रहा है तो हमको तेरी सेफ्टी की चंता होती थी मैंने क्या किय मैंने को वाट्साप चलाना सिखाया मैंने का वाट्साप पर मैं आपके साथ में वीडियो चाट करूंगा टेक्स मेसेजिस भेजता रहूंगा वोइस कॉल करूंगा आपको ताकि हम टच में रहेंगे इस चीज से ममें को बड़ी संदुष्टी मिली ऐसा आप भी कर सकते है और मुझे 100% यकीन है आपके पैरेंट्स का सबसे बड़ा कंसर्न यहीं होगा पैरेंट्स का जनरली अब मैं पैरेंट्स की बात करता हूँ एक दूसरा जो कंसर्न आता है जब आप स्टूडिन्ट होते हैं पैरेंट्स यह सोचते हैं कि पढ़ाई का वक्त है गोमने के पैरेंट्स के लिए लाके कि पढ़ाई की जहां तक बात है तो उम मैनेज कर लूँगा अब कैसे मैनेज करेंगे आप देखिए जहां तक पैसों के खर्ची की बात है तो मैं जिस तरही किसे करता था उनको ये तो पता था कि मैं बहुत ज़दा खामका फिजूल खर्ची त पता थी अब बजट ट्रावलिंग कैसे करनी है ये आप मेरी ट्रावल सीरीज देखते रही है तो आपको अंदाजा हो जाएगा मैंने कुछ वीडियो इस पर बना रखे हैं आपके साथ साथ आपके पैरेंट्स के लिए एक खास बात बताना चाहता हूं मेरे बाबा निना बहुत अच्छी बात कही थी वो ये थी कि जब हम जहाज बनाते हैं तो उसको उड़ने के लिए बनाया जाता है ना कि उसको हम लोग खड़ा रखने के लिए बनाते हैं उसको हम पाप करके ही रखें तो बच्चे वो जहाज हैं तो उनको उड़ने के लिए हमें मौके देन ना कि हम उनको अपने घर में रखें या उनको हम डिस्करेज करें घूमने के लिए तो इसलिए अगर आप कुछ ये स्टप्स फॉलो करेंगे जो मैं बताने वाला हूँ तो आपके जो concerns हैं अपने बच्चों को लेकर वो दूर हो सकेंगे सबसे पहले school time या college time में जो picnics या excursions होते हैं उनमें आप बच्चों को जाने दें ये वो मौके होते हैं जब पहली बार वो अपने parents से अलग हटकर अपने school के दोस्तों के साथ, अपने teachers के साथ में निकलते हैं दुनिया को एक अलग तरीके से देखते हैं और बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है इसके बाद जब बच्चे स्कूल से बाहर निकल जाते हैं तो उनको आप तोड़ा कहीं आसपास जाने के लिए train से बस से उनको solo traveling करने दें तो आपको ये यकीन हो जाएगा कि ये अकेले traveling करने में capable है भी या नहीं कुछ ऐसी organizations हैं जो कुछ ऐसे adventure trips कराती हैं जो बहुत ही safe हैं, बहुत secure हैं और अगर आप अपने बच्चों को उसमें भेजते हैं तो आपको उनकी जो safety वाली जो चिंता है कम से कम उसके लिए परिशान होने की जरुवत नहीं होगी उनमें से एक नाम है Youth Hostel Association of India Youth Hostel के जो trips हैं, all over India होते हैं Families वहाँ पर जाती हैं, आप चाहें तो खुद अपने बच्चों के साथ जा सकते हैं और जब आपको खुद भरोसा हो जाएगा कि ये सही है तो आप अपने बच्चों को अगली बार वहाँ भीजिए एक और important tip देता हूँ आपको बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये बताया कि आपके ट्रावल चानल को देखकर हमारे मन की हिचक खुली और हम लोगों ने घुमना शुरू किया तो जनाब हो सकता है आप दी आपके parents भी थोड़ा सा liberal हो जाएए आपको permissions देना शुरू करें उनसे कहिए कि Mountain Tracker की जो travel series है वो देखा करें अब ये तो थी सारे के सारे suggestions मेरे तरफ से अब आप भी एक काम करिए इस वीडियो को बहुत सारे लोग देख रहे होंगे आपके पास में भी कुछ ऐसे travel tips हैं कुछ ऐसे तरीकें हैं जिनसे permissions मिल सकें तो प्लीज आप शेयर करिए बहुत सारे लोगों को फाइदा होगा अरे एक important चीज तो बता नहीं भूल गया Bosses को कैसे मनाए एक सच पास बता रहा हूँ Workplace में कैसे manage करना है इसका कोई सी दासादा सा formula नहीं है होता तो मैं job नहीं चोड़ता तो थोड़ा सा मुश्कील है लेकिन हाँ अपना काम आप सही से करते रहेंगे तरीके से करते रहेंगे Bosses को भी थोड़ा travel series दिखाई है तो उनको थोड़ा अंदाजा हो जाएगा कि traveling ज़रूरी क्यों है बाकि धीरी धीरे कुछ और formula मुझे मिलेंगे तो मैं share करूँगा बस इस वीडियो में इतना ही था इस वीडियो के बाद में किर्गिस्तान की series resume हो जाएगी वो series में कुछ अभी अच्छे वीडियो आने वाले हैं एक किसी के घर हम को जाना था अचाय का invitation मिला था लेकिन हम पहुँच गए किसी और के घर में एक और वीडियो में आप देखेंगे एक महतरमा के साथ में हिचाइकिंग करने के लिए निकला हूँ तो वो हम दोनों हिचाइकिंग कैसे करने, experience कैसा है वो आपको देखने को मिलेगा एक बड़ी खुबसूरत सी जील explore की हम लोगों ने तीन दिन की horse riding करने के बाद में बहुत ही अजीबो गरीब सा horse riding का मेरा जिंदकी का पहला horse riding experience वो आप देख सकते हैं एक ऐसी airline में मैंने ट्रावल किया जो इंटरनेट पे कहीं नहीं थी यह सारी की सारी चीज़ें आपको देखने के मिलेंगी इस किर्विस्तान की सीरीज में मेरे regular वीडियो में भी मैं कुछ इस तरह की informative चीज़ें बताता रहता हूँ वैसे तो मुझे आपको बताने की जरुवत नहीं है लेकिन अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इसलिए मैं आपको बता दूँ कि यह जो information सारी यह सारी मैंने आज इस वीडियो में शेर की हैं यह मैं अपने almost हर वीडियो में शेर करता हूँ जहां कुछ घूंते हुए नया पता चला मैंने आपके साथ में शेर किया इस उम्मीद में कि इससे आप कुछ सीख पाएंगी और इसको follow करते हुए अपने traveling experience को अच्छा बना सकेंगे जल्दी है एक और वीडियो बनाऊँगा जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि एक travel YouTuber या एक travel vlogger के तौर पर कहां-कहां से earnings हो सकती हैं और अगर आप एक travel YouTuber बनना चाहें तो किस तरीके से अपने चैनल को ब्रो करना चाहिए तो इसलिए जनाब अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करने और अगर आप पहले से इस चैनल पर हैं तो शेर जरूर करें योगि हो सकता है आपके कुछ ऐसे दोस्त होंगे जिनके अंदर कहीं मकडी के आर्मान दबे हुए हैं लेकिन उनको जगाने के लिए और भड़गाने के लिए इस तरह के वीडियो दिखाने जरूरी हैं तो इस तरह के वीडियो शेयर करिए और खूब खूमिये और खूमाईए लिए झाल